राधे कृष्ण फ्रेंड्स, दोस्तों, अपने इष्ट देव की पूजा सब करते हैं। सब अपने आराध्य को प्रसन्न करना चाहते हैं। उन पर कुछ जो जो जैसा वो चाहते हैं वैसा ही उनको चढ़ाया जाता है, जिससे कि आपके आराध्य आपसे प्रसन्न रहें। शिवजी भोले भंडारी के नाम से प्रसिद्ध हैं। बहुत आसानी से उनको प्रसन्न किया जा सकता है, पर जितनी आसानी से वो प्रसन्न होते हैं ना दोस्तों, उतनी ही आसानी से वो क्रुद्ध भी हो जाते हैं, उतनी ही आसानी से वो नाराज भी हो जाते हैं। तो इसलिए जैसे कि भांग धतूरा वो उनको बहुत पसंद है, तो वो तो उनको चढ़ाइए, पर कुछ एक चीज़ें मैं आपको ऐसी बता रही हूँ जो शिवलिंग पर कतई मत चढ़ाइए। आप चढ़ाते हैं तो शिवजी गुस्सा हो जाएंगे, नाराज हो जाएंगे। तो उनका भोले भंडारी का भोला स्वरूप की बजाय आप उनका क्रुद्ध स्वरूप देखने मिलेगा। तो दोस्तों, इस बात को ध्यान रखिए कि शिवलिंग पर कभी भी <clears throat> केतकी का फूल नहीं चढ़ाया जाता है। इस पर एक फूल खिलता है सफेद रंग का, वो फूल शिवलिंग पर बिल्कुल भी मत चढ़ाइएगा दोस्तों। शिवलिंग पर तुलसी का पत्ता भी नहीं चढ़ता है। ऐसी मान्यता है कि शिवजी ने तुलसी के पति जालंधर का वध कर दिया था, इसलिए तुलसी जी नाराज हो गई थी और उन्होंने कहा था कि मेरा पत्ता या मेरा कुछ भी शिवजी पर नहीं चढ़ाया जाएगा। तो यदि हम वो शिवजी पर चढ़ाते हैं तो हमें दोष लगता है। शिवलिंग पर हल्दी भी नहीं चढ़ाई जाती है। हल्दी की तासीर बहुत अधिक गर्म होती है और शिवलिंग पर हम वही चीजें चढ़ाते हैं जिनकी तासीर ठंडी होती है, तो इसलिए शिवलिंग पर हल्दी कभी भी मत चढ़ाइएगा। ऐसी पौराणिक मान्यता है कि दैत्य शंखचूड़ का शिवजी ने वध कर दिया था, क्योंकि सारे देवताओं को उसने बहुत अधिक तंग कर रखा था। उसका फिर शरीर उन्होंने भस्म कर दिया था शिवजी ने, और उस भस्म से शंख बना, उस भस्म से शंख बना। और चूंकि शिवजी ने शंखचूड़ का वध कर दिया था और उसकी भस्म से शंख बना, इसलिए शिवलिंग की पूजा में शंख नहीं बजाया जाता है। यदि आप शंख बजाते हैं शिवलिंग की पूजा में या शिवलिंग के आसपास तो आपको दोष लगेगा। एक बात और ध्यान रखिए, शिव शंख से शिवलिंग पर जल भी नहीं चढ़ाया जाता है, इस बात का भी पूरा ध्यान रखिएगा दोस्तों। शिवलिंग पर सिंदूर नहीं चढ़ाया जाता है, क्योंकि सिंदूर माना जाता है कि विवाहित स्त्रियों का गहना है और स्त्रियां अपने पति की लंबी उम्र के लिए ये सिंदूर लगाती हैं। शिव तो विनाशक है, इसलिए ऐसी पौराणिक मान्यता है, ऐसी ज्योतिष मान्यता है कि शिवलिंग पर कुमकुम नहीं चढ़ता है। तो दोस्तों, ये छोटी-छोटी सी चीजें हैं, ये छोटी-छोटी सी बातें हैं। डे टू डे लाइफ में हम सब मंदिर जाते हैं और शिवलिंग पर जल चढ़ाते हैं, पर हम ये जो गलतियां कर देते हैं इस कारण हमारी की हुई पूजा निष्फल हो जाती है। अपनी पूजा को निष्फल होने से बचाइए और इन छोटी-छोटी सी बातों का ध्यान रखिए।
बाय।